कि मारे गुरु जी एक इस्टोरी सुनाते थे कि एक आदमी था बहुत गरीब और गोड़ों का बहुत सौखीन था घर में घोड़ा रखे हुए था हमारे गुरु जी के सारी इस्टोरी गोड़ों पर ही है ठीक है तो जायतर तो गोड़ा को घर में रखे हुए था और गोड़ा के शेवा करता था हजबन वाइफ ही थे बहुत गरीब थे काम चलाते थे एक बार एक संत उनके घर आए रास्ते से गुजर रहे थे साम हो गया इ बैठ गये लोह ने उन्हें खाना उना किलाया उनका सेवा किया खाना उनने के बाद सो गया जग सुबा उठे तो देखने लगे कि इस आदमी की परिशानी का कारण क्या है यह इतना गरीब क्यों है इतना दुखी क्यों है तो उन्होंने पाया कि कभी इसने कुछ गलती की थी जिसके चलते इसे किसी रिशी ने सराब दिया था कि तुझे हाजारों घोड़ों का सेवा करना पड़ेगा गलती क्या किया था इसने किसी रिशी का घोड़ा चुरा लिया था अपने प्रिवेस वक्त में इसी दिशी का गोड़ा चुराया था और इसी ने स्राब दे दिया ठीक है तु गोड़ा लेके गया अब तु जा गोड़े का सेवा कर और जब तक तु हाजारों गोड़ों की सेवा नहीं कर लेता तुझे मुक्ति नहीं मिलेगी जब तक तु जो स्वामी जी आया है, कि इसको तो मुक्ते मिलने वाले नहीं है, और देख रहे हैं, इसके घर पर तो एक ही घोड़ा है, गरीब आदमी है, पंडीत है, जाद एक घोड़ा भी नहीं है, खरीद सकता, दो चाहदा से घोड़ा भी नहीं ले सकता, अब सोंच में पड़े गया कि हजार घोड़ा तो इसको हजार जनम लेने पड़ेंगे, अगर ऐसे एक घोड़ा एक एक जनम में रखेगा तो, क्या किया जाए, तो उसको उपाय बताए, उसको बोले, कि मैं तुम्हें कुछ बताता हूँ, तुम इसे करो, तुम्हें फार्क पड़े, सब कुछ चेंज जाएगा, तो एक स्कूल बनाओ, एक छोटा सा स्कूल बनाओ, जहां आस पास के गाओं के बच्चों को लाके पढ़ाओ, तुम पंडित हो, टीचर हो, सिक्षा देना तुम्हारा काम है, तो तुम बिक्षा मांगो, लेकिन दो-चार बच्चों को लाके पढ़ाना शुरू कर, वो दो-चार बच्चों के घर से जो खाना आएगा, उसे तुम्हें दिक्षा आने मांगना पड़ेगा, और थोड़ी सुधार हो गया, लेकिन अब तुम्हारे पास पैसे नहीं, तो करोगा कैसे, तो इस घोडे को बेच दो, और घोडे को बेच करके, और स्कूल जादे एटेश्मेंट था, सोच में पड़ गया, तो भीले नहीं, घोडे तो बेचने हैं तुनको, और हमको प्रामिस करो, कि जब भी तुम्हें कोई घोड़ा देके जाएगा, घोडे तुम्हारे लाइफ में आएगे, तो जब भी तुम्हारे पास घोड़ा आए, तुम मैं आसिरबाद देखे जाओंगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, बंदे ने प्रामिस कर दिया, घोड़ा ठीक है, हम बेच देंगे, होड़ करेंगे, अब वो अपना एक घोड़ा बेचा, घोड़ा बीच के छोटा सा स्कूल बनाया, और गावां में जाके बच्चों को लाय पहाने के लिए, अब जो गावालों को मालम हुआ, कि पंदीत का सबसे भी एगोड़ा था, और हमारे बच्चों को पढ़ाने के लिए इसने भोड़ा बेच दिया, तो गावाले क्या किये, दो गोड़ा लाके रख दिये, अब ये दो गोड़े को फिरसे बेच दा, दो 10-15 गाओं तक पहुँच गया, तो ये 10-15 गाओं के लोगों को पता चला कि घोड़ा बेच के लिया है, तो सब लोगों ने मिलके 10 घोड़े इसके हां पहुचा दिये, ऐसे करके ये बेंचते गया, और स्कूल को बढ़ा करते गया, धीर धीर बात राजा तक पहुची, तो र अतलब क्या, उसे मुक्ति मिल गई, उसकी परिशानी भी खत्म हो गई, और उसे मुक्ति मिल गई, तो इसलिए कहा जाता है, कि शंतों की शंगत से परिशानियां दूर होती हैं, अगर सही संत मिल जाए, तो सही रास्ता बताते हैं, और उस रास्ते पर चलने पर हमारी परि परिशानियां होती हैं, वो दूर हो जाती हैं, और हम परिशानियों से बच पाते हैं, जरूरत है किसी के जीवन में आने की, और हर किसी के जीवन में कोई ने कोई संत आता है, कोई ने कोई समय आता है, जब उसकी परिशानी दूर होने वाली हो, अगर वो पहचान गया, समझ पिखारी रहते हैं तो इसलिए जरूवत है थोड़ा सा चेंज लाने का, थोड़ा चेंज लाते हैं अगर हम तो बहुत कुछ चेंज हो जाता है, बस थोड़ा सा भरोसा और थोड़ा टाइम की बात है, थोड़ा सा बिलीब करके आगे बढ़ने की बात है, थोड़े दिन की परिशानी होती है, ब not forget to bring us to join spiritual journey with pran shakti family